Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सभी बच्चों का एक बार पुनः स्वागत है। बोर्ड परीक्षा 2021 भौतिक विज्ञान कक्षा 12 के आज अपन यूनिट नंबर 6 जो कि optics है और जिसमें चैप्टर नंबर 11 और 12 दोनों मिलकर के ये यूनिट है वो कंप्लीट होती है। बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए इस यूनिट में से जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, जो नया पैटर्न रखा गया है, उसके ऊपर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आज अपन चर्चा करने वाले हैं। हालाँकि सभी बच्चों से मैं ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप यदि पूरे छप्पन में से छप्पन नंबर प्राप्त करना चाहते हैं, तब आप इस चैप्टर की प्रत्येक लाइन को जो आपके सिलेबस में रखी गई हैं पढ़ना होगा। लेकिन कुछ बच्चों की डिमांड के अकॉर्डिंग आज मैंने इम्पोर्टेंट प्रश्नों को यहाँ पे डालने का प्रयास किया है। हालाँकि मैं आप लोगों को बिल्कुल भी दावा नहीं करता हूँ कि केवल इन्हीं प्रश्नों में से बोर्ड परीक्षा में आएँगे, लेकिन फिर भी आप कम से कम इन प्रश्नों को बहुत अच्छे तरीके से तैयार करें। बेटा, इस चैप्टर में से एक नंबर का एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न आने वाला है, एक नंबर का एक बहुत छोटा अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आने वाला है और तीन नंबर का एक न्यूमेरिकल आने वाला है और इस न्यूमेरिकल में से एक अथवा का पोर्शन भी रहेगा, यानी दो न्यूमेरिकल रहेंगे, दो में से कोई एक न्यूमेरिकल आप लोगों को इस यूनिट में से, ये जो न्यूमेरिकल है वो चैप्टर नंबर 11 या 12 दोनों में से कहीं से भी हो सकता है और इसमें अथवा भी रहेगा। इसके बाद में इस यूनिट में से एक चार नंबर का बड़ा प्रश्न आने वाला है और उस बड़े प्रश्न के साथ में दो अथवा होंगे, तो उनमें से टोटल मिलाकर के आपको तीन में से कोई एक प्रश्न करना है। तो इस प्रकार से यदि कहें तो चार नंबर प्लस तीन सात नंबर, एक शॉर्ट आंसर आठ नंबर और एक ऑब्जेक्टिव, टोटल नौ नंबर की आपकी ये जो यूनिट है वो इस परीक्षा में पूछी जाने वाली है। फटाफट अपन इस वीडियो में इस यूनिट में से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके बारे में चर्चा करते हैं। चलिए, सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे है कि प्रकाशिक तंतु है वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है। एक नंबर का ये प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना है और इसका जो आंसर है वो आप लोगों को पता होगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। छोटे प्रश्नों का आंसर मैंने यहाँ पे डालने का प्रयास किया है, बड़े प्रश्न हैं वो आप लोग खुद कर लेवें। और इन प्रत्येक टॉपिक के ऊपर मैंने बहुत अच्छे तरीके से वीडियो तैयार करके डाल रखे हैं। यूनिट प्रश्न नंबर दो की यदि अपन बात करें तो लेंस की जो क्षमता है उसे परिभाषित करवा सकता है और उसका जो मात्रक है जो कि डायोप्टर होता है वो आपसे लिखवा सकता है। प्रश्न नंबर तीन की बात करें तो बिंब को कहाँ रखने पर उत्तल लेंस से बना प्रतिबिंब जो होगा वो वास्तविक प्रतिबिंब होगा, बिंब के आकार का होगा। उस लेंस की उस स्थिति के बारे में आपको बताना है कि आप बिंब को कहाँ रखेंगे तो ये सारी स्थिति आप लोगों को प्राप्त होने वाली है। तो यदि आप लोगों ने लेंस से प्रतिबिंब बनने का टॉपिक पढ़ा है तब आपने बहुत अच्छे से क्लियर किया होगा कि यदि टू एफ के ऊपर बिंब को रखा जाएगा तो दूसरी तरफ टू एफ के ऊपर और बिंब के बराबर आकार का प्रतिबिंब आपको प्राप्त होने वाला है। प्रश्न संख्या चार, दो पतले लेंसों के संयोजन से प्राप्त परिणामी फोकस दूरी एवं आवर्धन क्षमता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। चार नंबर के प्रश्न के अंदर ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं। आप स्क्रीन को पॉज करके इन प्रश्नों को लिख लें और इन प्रश्नों का उत्तर लिख करके आप इस चैप्टर का टेस्ट भी दे सकते हैं। प्रश्न नंबर पाँच की यदि अपन बात करें तो एक उत्तल लेंस की जो वक्रता त्रिज्याएँ हैं वो 20 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर दे रखी हैं। लेंस के पदार्थ का जो अपवर्तनांक है वो 1.5 दे रखा है। यदि इस लेंस को जल में रख दिया जाए तो उस लेंस की जो फोकस दूरी है उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा और वो लेंस की फोकस दूरी है वो कितनी हो जाएगी, पूरी कैलकुलेशन करके आपको इस प्रश्न का आंसर है वो देना है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश का जो विक्षेपण होता है वो किसे कहते हैं। केवल मात्र आप लोगों को यहाँ पर इसकी परिभाषा लिखनी है। प्रश्न संख्या सात की बात करें तो वर्ण विक्षेपण क्षमता किसे कहते हैं, इसे परिभाषित कीजिए। और इन दोनों जो परिभाषाएँ हैं इनके ऊपर एक न्यूमेरिकल भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। यदि आपको ये डेफिनेशन अच्छे से तैयार हैं तो आप निसंदेह इनके प्रश्नों का जो संख्यात्मक प्रश्न है उनका सवाल कर, सोल्व करने में भी आप सफल होंगे। प्रश्न संख्या आठ की बात करें, यहाँ पे ये दो प्रश्न मैंने डाले हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का केवल मात्र किरण चित्र आप लोगों से प्राप्त किया जा सकता है, बनवाया जा सकता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी याद आ गया होगा, जिसमें दो उत्तल लेंस लगे होते हैं। इसके बाद में अगले प्रश्न की यदि अपन बात करें तो पाठ संख्या 11 में से अगला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि स्वस्थ नेत्र जो होता है, एक मनुष्य का जो स्वस्थ नेत्र होता है उसके स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी कितनी होती है और अधिकतम दूरी कितनी होती है। तो न्यूनतम दूरी में आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि 25 सेंटीमीटर होती है और अधिकतम दूरी कितनी होगी, इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मैंने मेरे वीडियोस में अधिकतम दूरी और न्यूनतम दूरी दोनों के बारे में बहुत अच्छे से बताया है। प्रश्न संख्या 10 की बात करें तो सरल सूक्ष्मदर्शी जो होता है उसमें कौन से लेंस का उपयोग किया जाता है। आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि कम फोकस दूरी का उत्तल लेंस प्रयोग किया जाता है। यदि आप यहाँ पे केवल उत्तल लेंस लिखेंगे तो भी आपका आंसर सही होगा, और यदि आप लिखते हैं कि कम फोकस दूरी का उत्तल लेंस काम में लिया जाता है तो बहुत अच्छे से आपका आंसर सही माना जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि एक प्रिज्म है जिसका अपवर्तन कोण है वो ए दे रखा है और प्रिज्म का जो अपवर्तनांक है उसकी वैल्यू दे रखी है कोट ए अपॉन टू, तो न्यूनतम विचलन कोण कितना होगा, डेल्टा मिनिमम जो है उसकी वैल्यू आप लोगों को फाइंड आउट करनी है। इस प्रश्न को भी मैंने वीडियोस के अंदर सॉल्व करके डाल रखा है। तो इस तरीके से पार्ट संख्या 11 में से मैंने टोटल 11 प्रश्नों को इम्पोर्टेंट बनाने का प्रयास किया है। आप लोग इन सभी प्रश्नों को दो बार पढ़ेंगे, बाकी इस चैप्टर के प्रत्येक टॉपिक को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। इसके बाद में यहाँ पे रेड कलर में जो मैंने प्रश्न लिखे हैं वो आपके चैप्टर नंबर 12 के प्रश्न हैं। सबसे पहला प्रश्न कह रहा है कि तरंगाग्र किसे कहते हैं। तरंगाग्र की आपको परिभाषा लिखनी है।
ये कितने प्रकार के होते हैं और इन प्रकारों पर प्रकाश डालिए। यानी आपसे पूछा जा सकता है कि बिंदु प्रकाश स्रोत से कैसा तरंगाग्र बनेगा या गोलीय तरंगाग्र है, उसके उत्पत्ति का कारण क्या है। इस प्रश्न को भी अपन ने बहुत अच्छे से तैयार किया, इसको आपको तैयार करना है। अगला प्रश्न है कि द्वितीयक तरंगिकाएँ किसे कहते हैं। द्वितीयक तरंगिकाओं की हाइगेन का जो तरंग सिद्धांत है उसके अकॉर्डिंग द्वितीयक तरंगिकाओं की परिभाषाएँ आपको लिखनी है और हाइगेन के तरंग सिद्धांत के अनुसार अपवर्तन की व्याख्या कीजिए। देखिए, अपवर्तन की व्याख्या और परावर्तन की व्याख्या दोनों व्याख्याएँ अपने अलग-अलग वीडियोस में करी हैं, दोनों में से कोई भी एक व्याख्या आप लोगों से पूछी जा सकती है। अपवर्तन भी कह सकता है और परावर्तन भी कह सकता है। यदि अपवर्तन का आंसर आप लोग अच्छे से दे पाएंगे तो एक बार पढ़ने से ही आप परावर्तन की व्याख्या करने में भी सफल रहेंगे। अगला प्रश्न संख्या 14 है कि व्यतिकरण क्या है, इसकी परिभाषा लिखिए। व्यतिकरण से प्राप्त होने वाली जो तरंग है उनकी परिणामी तीव्रता एवं परिणामी आयाम का व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। यदि आपने बहुत अच्छे से इस चैप्टर को पढ़ा है तो डेफिनेटली ये व्यतिकरण का जो गणितीय विश्लेषण है वही प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। तो पूरा आप लोगों को आर की वैल्यू का जो फॉर्मेट आता है, ए वन का स्क्वायर प्लस ए टू का square plus two A one A two cos theta का अंडर रूट, वो आप लोगों को यहाँ पे क्लियर करना है। प्रश्न संख्या 15 है कि व्यतिकरण की जो घटना है उसका ऊर्जा वितरण वक्र बनाइए। याद होगा आप लोगों को कुछ इस तरीके से ऊर्जा वितरण वक्र है वो प्राप्त होता है, वो आप लोगों को कंप्लीट यहाँ पे तैयार करना है। अगला बड़े प्रश्न की यदि अपन चर्चा करें तो सिद्ध कीजिए कि एक वर्णी प्रकाश से प्राप्त होने वाला जो व्यतिकरण प्रतिरूप है उसमें दीप्त एवं अदीप्त जो फ्रिंजें हैं उनकी चौड़ाइयाँ समान होती है। इसकी बीटा बराबर आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा lambda capital D upon small D, चाहे वो दीप्त फ्रिंज के लिए हो या फिर अदीप्त फ्रिंज के लिए। पूरा बड़ा प्रश्न अपन ने वीडियो के अंदर सॉल्व किया है, ये प्रश्न भी आप लोगों को बहुत अच्छे से तैयार करना होगा। प्रश्न संख्या 17 की बात करें तो यहाँ पे कहता है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में व्यतिकरण तरंग, तरंगों के जो आयाम हैं ए वन और ए टू हैं उनकी वैल्यू, उनका अनुपात है वो आप लोगों को दे रखा है तीन अनुपात दो है। चमकीली और काली फ्रिंजें ज्ञात कीजिए। चमकीली फ्रिंज और काली फ्रिंजों के लिए आपको नीचे दो ऑप्शन दे रखे हैं, इन दोनों प्रश्नों को आपको सॉल्व करना। पहला है आयामों का अनुपात कितना होगा और दूसरा है प्राप्त होने वाली तीव्रताओं का अनुपात कितना होगा। दोनों प्रश्नों को आप लोगों को सेपरेट सॉल्व करना है। ये तीन नंबर के संख्यात्मक प्रश्न के अंदर पूछा जा सकता है। यदि इस चैप्टर के प्रत्येक टॉपिक आप लोगों को क्लियर है तो मैं आपको पूरा विश्वास दिला दूं कि आपको पूरे नौ में से नौ अंक मिलेंगे। और अपन ने जितने भी नोट्स लिखे हैं आपके बोर्ड पेपर में छप्पन नंबर के प्रश्नों में से एक भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो अपने नोट्स के बाहर से आपसे पूछा जाए।
अगले प्रश्न की बात करते हैं तो विवर्तन किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपसे पूछी जा सकती है। व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर क्या है, ये आपसे पूछा जा सकता है। यदि व्यतिकरण आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, विवर्तन आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया, तो एक वीडियो के अंदर इन दोनों का जो तुलनात्मक अध्ययन है, इनके जो अंतर हैं, वो भी मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है। उस वीडियो को देख करके आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ सकते हैं। प्रत्येक वीडियो का चैप्टर नंबर 11 और 12 के प्रत्येक टॉपिक का जो लिंक है वो नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला छोटा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि विभेदन क्षमता किसे कहते हैं, इसको परिभाषित कीजिए। विभेदन क्षमता का मात्रक क्या होता है, विभेदन सीमा किसे कहते हैं और विभेदन सीमा का मात्रक क्या होता है, और इसके ऊपर डिपेंडेंट सवाल भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। अगला और अंतिम प्रश्न इस चैप्टर का है कि दो छिद्रों के बीच की जो दूरी है वो आपको ज्ञात करनी है। सिचुएशन क्या दे रहा है कि एक मीटर की दूरी पर रखा गया जो पर्दा है उसमें एक एम एम चौड़ाई की फ्रिंज बनाता है, जबकि प्रकाश है उसका तरंग दैर्ध्य आपको 5000 एंगस्ट्रॉम दे रखा है। तो इन सभी 21 प्रश्नों को यदि आप तैयार करते हैं और इस चैप्टर के प्रत्येक बिंदु को आप तैयार करते हैं तो निसंदेह है, पूरी संभावना है कि आपको इस प्रश्नों में से ही बोर्ड परीक्षा में प्रश्न मिल जाएँगे। यदि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और आपको हमारा कंटेंट कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे और आप इसे अपने सभी मित्रों के साथ शेयर भी करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आज की क्लास में इतना ही। बहुत जल्दी अपन चैप्टर नंबर 13 है उसको स्टार्ट करने वाले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।